हाई फ्रेंज अगर आप हमारे वीडियो को सबसे पहले देखना चाहते हैं तो अभी हमारे चानल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं बीजेपी का अंत करी आंधर प्रदेश में अमिच्शा की रैली में नहीं चुटी भीड सबा को करना पड़ा रखी 2014 में मोदी लहर के सहारे प्रचन बहुमत के साथ सत्ता पर काविज हुए बीजेपी का 2019 में ये हाल हो गया है उसे अपनी रैली को भीड की कमी की वज़े से रत करना पड़ रहा है ताजमामला आंधर प्रदेश के श्रीका कुलम जिले से सामने आया है जहां चार फरवरी को बीजेपी के राश्ट्री अध्यक्ष अमिच्छा को भीड की कमी के काड़न अपनी जनसभा रत करनी पड़ी दहन सिंड्या की खबर के मुताबिक श्रीका कुलम से अमिच्छा को अपनी बस यात्रा का शुभारम करना था इसके लिए यहां एक जनसभा का आयोजन किया गया था लेकिन अब अमिच्छा जस्वास्थल पर पहुँचे तो पार्टी कारे करता के लावा वहां कोई मौजूद नहीं था जिसके बाद धीर की कमी के चलते अमिच्छा ने अपनी सभा को रत कर दिया खबर में अमिच्छा की जनसभा में भीरना जुटने का कारण भी बताया गया है रिपोर्ट में कहा गया है कि कासी बगगा वर्स्टैंड के पास तनाव का महौल था यहां तेलिवूद देशम पार्टी के समर्टक अमिच्छा का विरोध करते हुए इखटे हुए थे टीडीपी समर्टकों का कहना है कि बाजपा की सरकार ने राज्ये के साथ वादा खिलाफी की है खबर के मुताबिक टीडिपी समर्तकों के विरोग और आम जनता की उदासीन प्रतिक्रिया की वज़े से अमिज्चा को एक छोटी सबा के लोग को संबोधित कर निकलना पड़ा इसके साथ यह भी कहा जा रहा है कि प्रदेश के अन्य हिस्सों में भी अमिज्चा की सबा का कोई खास रिस्पॉंस नहीं मिल रहा यह पहली बार नहीं है जब बीजेपी को अपनी रैली में भीड की कमी महसूस हुई है इससे पहले मध्यप्रदेश विधानसवा चुनाफ के दौरान भी बीजेपी के कई रैलियों में भीड ना जुटने के महमले सामने आए है इसके साथ हर्याना और राजस्थान में भी कुछ ऐसी नजारा देखने को मिला